Friends नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आई जी टी वी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं स्पेशल सीरीज़ के अंतर्गत साप्ताहिक राशिफल, your weekly horoscope. और ये जो साप्ताहिक राशिफल है ये रहेगा सोमवार दस अक्टूबर दो हज़ार बाईस से लेकर के रविवार सोलह अक्टूबर दो हज़ार बाईस तक। इस साप्ताहिक राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के साप्ताहिक राशिफल की, पूरे सप्ताह के राशिफल की। साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय सभी राशियों के लिए। इसके साथ साथ राशिफल के दौरान ही आपको बताएंगे तीन विशेष पर्व के उपाय जो आपकी किस्मत को चमकाएंगे। बताएंगे आपको पूरे सप्ताह भर के ग्रह और गोचर के बारे में, कौन से राशि परिवर्तन हो रही है, कौन सा नक्षत्र परिवर्तन हो रहा है, इसकी पूरी जानकारी देंगे। बात करेंगे विशेष पर्वों के बारे में, पूरे सप्ताह के विशेष पर्व आपको बताएंगे और साथ साथ आपको बताएंगे विशेष शुभ योगों के बारे में, पूरे सप्ताह में कौन से शुभ योग बनने जा रहे हैं। तो चलिए साप्ताहिक राशिफल की शुरुआत करते हैं। ये साप्ताहिक राशिफल सोमवार दस अक्टूबर दो हज़ार बाईस से लेकर रविवार सोलह अक्टूबर दो हज़ार बाईस तक का है। तो राशिफल की शुरुआत करते हैं साप्ताहिक की ग्रह और गोचर के साथ में। इस सप्ताह में सूर्य का सफर कन्या राशि में हस्त नक्षत्र के चौथे चरण से चित्रा नक्षत्र के दूसरे चरण तक रहेगा। चंद्रमा का सफर मीन राशि में रेवती नक्षत्र से मिथुन राशि में आर्द्रा नक्षत्र तक रहेगा। मंगल का सफर वृष राशि में मृगशिरा नक्षत्र के दूसरे चरण से मिथुन राशि में मृगशिरा के तीसरे चरण तक रहेगा। यानी कि मंगल जो है वो राशि परिवर्तन करेंगे और ये करेंगे रविवार सोलह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को सुबह सात बजकर उनचास मिनट पर मंगल मिथुन राशि में आ जाएंगे। बुध का सफर कन्या राशि में उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र के तीसरे चरण से हस्त नक्षत्र के दूसरे चरण तक रहेगा। बृहस्पति का सफर वक्रीय चाल से मीन राशि में उत्तर भाद्रपद नक्षत्र के दूसरे चरण से आगे बढ़ेगा। शुक्र का सफर कन्या राशि में हस्त नक्षत्र के तीसरे चरण से चित्रा नक्षत्र के दूसरे चरण तक रहेगा। शनि का सफर वक्रीय चाल से मकर राशि में धनिष्ठा नक्षत्र के पहले चरण से आगे बढ़ेगा। बात करते हैं अब विशेष पर्वों के बारे में। इस सप्ताह में सोमवार दस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को कार्तिक माह की शुरुआत हो रही है। सबसे पुण्यदायक महीना कार्तिक, जिसमें दीपावली आती है, जिस महीने में दीपोत्सव का पर्व आता है, जिस महीने में देव दीपावली आती है, जिस महीने में करवा चौथ आती है, वो महीना शुरू होने जा रहा है सोमवार दस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को। बुधवार बारह अक्टूबर को कार्तिक दीपम पर्व मनाया जाएगा। गुरुवार तेरह अक्टूबर को करवा चौथ मनाई जाएगी, सुहागनों का विशेष पर्व, और साथ ही साथ वक्रतुंड संकष्टी चतुर्थी मनाई जाएगी और शुक्रवार चौदह अक्टूबर को रोहिणी पर्व मनाया जाएगा। बात करते हैं सप्ताह भर के शुभ योगों के बारे में।
इस सप्ताह में रवि योग रहेगा शनिवार पंद्रह अक्टूबर और रविवार सोलह अक्टूबर को। सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा मंगलवार ग्यारह अक्टूबर और बुधवार बारह अक्टूबर को। अमृत सिद्धि योग रहेगा मंगलवार ग्यारह अक्टूबर को। और इसके अलावा ना तो द्विपुष्कर योग है, त्रिपुष्कर योग भी नहीं है, गुरुपुष्य योग, रवि पुष्य योग और विवाह मुहूर्त भी नहीं है। तो चलिए शुरुआत करते हैं साप्ताहिक राशिफल की और मेष से मीन राशि का साप्ताहिक राशिफल बताएंगे। शुरुआत करते हैं और राशि अनुसार उपाय भी आपको बताएंगे और साथ साथ पर्व से संबंधित तीन विशेष उपाय भी बताएंगे। शुरुआत करते हैं पहली राशि मेष के साथ में। कारोबार के नए अवसर प्राप्त होंगे सप्ताह में, पुराने सौदों से लाभ मिलेगा, आय के नए स्रोत बनेंगे, बेरोजगारों को रोजगार के मौके मिलेंगे, भूमि भवन के क्रय विक्रय के योग हैं, प्रेम संबंध मजबूत रहेंगे, दाम्पत्य मधुर रहेगा। इस सप्ताह एक उपाय करें, किसी धर्मस्थल की साफ सफाई करें, अगर संभव हो तो पूरे सप्ताह करें। बात करते हैं दूसरी राशि वृष की। इस सप्ताह सेहत कुछ नरम रहेगी, बे बेवजह के विवादों से बचें, गुस्से और भाषा पर काबू रखें, कोर्ट कचहरी के चक्करों से बचें, रोजगार के अवसर हाथ से निकल सकते हैं, महिलाओं की धर्म कर्म में रुचि बढ़ सकती है, प्रेमी से कोई गिफ्ट भी मिल सकता है। इस पूरे सप्ताह एक उपाय करें, लक्ष्मी मंत्र ओम जगत प्रसूते नमः का जाप करें। तीसरी राशि मिथुन यानी कि जेमिनाई की बात करेंगे। इस सप्ताह कड़ी मेहनत से सफलता मिलेगी, निवेश से पहले परिजनों की सलाह लेंगे, धन फंसने के योग हैं, सावधान रहें, प्रेमी से गलतफहमियां दूर होंगी, दाम्पत्य रसिक रहेगा, सेहत को लेकर सतर्क रहें। उपाय ये और मौसमी बीमारियों से परेशान भी रहेंगे। उपाय ये करें कि गाय को हरा चारा खिलाएं। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर बात की कैंसर की बात करेंगे। इस सप्ताह खान पान पर आपको ध्यान रखना होगा, पेट में परेशानी रह सकती है। कार्यक्षेत्र की छुटपुट बातों को तूल ना ना दें, लेन देन में परेशानी आ सकती है, निवेश में पूरी सतर्कता बरतें, कामकाज में लापरवाही से बचें, प्रेमी की भावनाओं को आहत न करें। उपाय ये करें पूरे सप्ताह भर रुद्राक्ष की माला से नमः शिवाय ये महामंत्र का जाप करें। तो अब समय है विशेष पर्व के उपाय की और कार्तिक माह की शुरुआत का ये विशेष पर्व है। क्या करें आप? शिवालय में भगवान कार्तिकेय पर छह केले चढ़ाएं और चढ़े हुए जो केले हैं ये गाय को खिला दें। कोई भी जो रोग है ना, उससे बिल्कुल छुटकारा मिलेगा। बात करते हैं पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की। इस सप्ताह योग्यता सिद्ध करने के लिए मौके मिलेंगे आपको, लाभ उठाइए। दफ्तर में अधिकारी मदद देंगे, कार्यक्षेत्र में नई जिम्मेदारियां मिल सकती हैं, मित्रों की मदद से संपत्ति के विवाद सुलझ सकते हैं, पुराने दोस्तों से भी मुलाकात होगी, रिश्तेदार घर पर भी आएंगे, प्रेम संबंध भी रसिक रहेंगे। उपाय क्या करना है सिंह राशि वालों? पूरे सप्ताह भर पानी में थोड़ी सी रोली डालकर सूर्यदेव को अर्घ दें। छठी राशि कन्या की बात करेंगे। किसी से झूठे वादे ना करें, पछताना पड़ेगा। मित्रों से क्लेश के योग हैं, किसी बुजुर्ग की मदद से संपत्ति के विवाद आपके जो हैं वो सुलझ सकते हैं। संतान की चिंता रह सकती है, नशे से बचें और गाड़ी धीरे चलाएं, ये सलाह है आपके लिए। प्रेम संबंध लकी रहेंगे, जीवन साथी का साथ मिलेगा। उपाय ये करें कन्या राशि वालों, किसी गरीब महिला को हरे मूंग दान करें। सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की बात करेंगे।
इस सप्ताह नए कारोबारी मौके मिल सकते हैं आपको। संपत्ति के मामले सफल रहेंगे, नए प्रोजेक्ट पर काम करेंगे, कारोबारी लाभ होगा, नेतागण सफल रहेंगे। किसी विपरीत लिंगी मित्र से मदद से अटके हुए काम आपके पूरे हो सकते हैं। प्रेमी से गलतफहमियां दूर होंगी। उपाय ये करें, पूरे सप्ताह भर महालक्ष्मी के निमित्त घी का दीपक करें। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। इस सप्ताह मन में बहुत सारी उलझनें रह सकती हैं। कार्यक्षेत्र के लक्ष्य पर ध्यान दें तो बेहतर रहेगा। शत्रुओं से सतर्क रहें। किसी मित्र की मदद से विवाद भी सुलझ सकते हैं। रोजगार के प्रयास सफल हो सकते हैं। प्रेमी से खटपट रहेगी। जीवन साथी की सेहत को लेकर चिंता भी रहेगी। उपाय ये करें वृश्चिक राशि वालों, रोज हनुमान चालीसा का पाठ करें। तो अब समय है पर्व विशेष उपाय का, और ये पर्व है कार्तिकेय दीपम। क्या करें आप, शिवालय में भगवान कार्तिकेय के सामने तेल का छह मुखी दीपक करें, इससे सेहत में आपके सुधार आएगा। बात करते हैं नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की। इस सप्ताह जीवन में उठक पटक रह सकती है धनु राशि वालों। व्यस्तता के चलते थकान महसूस कर सकते हैं। परिजनों की सेहत की चिंता भी रह सकती है। बस टाइम मैनेजमेंट का थोड़ा सा ध्यान रखें तो सफलता मिल जाएगी आपको। सुख सुविधाओं पर खर्च बढ़ेगा। धन प्रबंधन पर भी, मनी मैनेजमेंट पर भी ध्यान देना होगा। जीवन साथी की सेहत कुछ नरम रह सकती है। उपाय ये करना है आपको, भगवान विष्णु पर पीले फूल चढ़ाने सप्ताह भर। दसवीं राशि मकर यानी कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। इस सप्ताह सेहत के प्रति आपको बहुत ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत है मकर राशि वालों। किसी रिश्तेदार की मदद भी करेंगे। दफ्तर में कामकाज की अधिकता रह सकती है। कामकाज समय से पूरे होंगे। अधिकारियों से तारीफ भी मिलेगी। विपरीत लिंगी मित्र से मदद मिल सकती है। दाम्पत्य भी रसिक रह सकता है आपका। इस सप्ताह में एक उपाय जरूर करें, पीपल के पेड़ के नीचे तिल के तेल का दीपक करें। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। इस सप्ताह आप चुनौतियों का डटकर सामना करेंगे। कड़े प्रयास सफल रहेंगे। बेरोजगारों को रोजगार मिल सकता है। मरम्मत पर, घर की मरम्मत पर, क्योंकि दीपावली आने वाली है तो उस पर खर्चा भी हो सकता है। विवादों से बचना होगा आपको। प्रेम संबंधों में बदनामी के योग हैं। कठिन समय में जीवन साथी का साथ बना रहेगा। उपाय ये करना है कुंभ राशि वालों, बरगद के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाना है आपको। बात करेंगे बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की। इस सप्ताह आर्थिक क्षेत्र में सुधार देखा जा सकता है आपके। कारोबार में बड़ी सफलता मिल सकती है। आय के नए स्रोत बनेंगे। सुविधाओं पर खर्च होगा। संपत्ति से लाभ के योग भी हैं। इस सप्ताह छात्रों का समय मौज मस्ती में बीतेगा। प्रेमी से बहस से बचना होगा आपको। दाम्पत्य हालांकि सुखी रहेगा। उपाय ये करना होगा मीन राशि वालों आपको कि घी में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर भगवान विष्णु के निमित्त दीपक करना होगा। तो दोस्तों आप समय है पर्व विशेष का उपाय, और यह है करवा चौथ महापर्व। तो क्या करें आप, करवा चौथ के दिन माता गौरी पर सोलह श्रृंगार चढ़ाकर किसी सुहागन ब्राह्मणी को दान कर दें। इससे दाम्पत्य के क्लेश आपके दूर होंगे। तो दोस्तों ये था साप्ताहिक राशिफल, और ये जो साप्ताहिक राशिफल था ये था सोमवार दस अक्टूबर दो हज़ार बाईस से लेकर के रविवार सोलह अक्टूबर दो हज़ार बाईस के बीच में।
हमने बहुत कुछ डिस्कस किया, ग्रह गोचर डिस्कस किया, विशेष पर्व डिस्कस किए, शुभ योगों के बारे में बात की, मेष से लेकर मीन राशि का साप्ताहिक राशिफल बताया, राशि अनुसार उपायों के साथ में पर्व के उपाय भी बताए। तो ऐसे ही एपिसोड्स को लेकर कल फिर आपसे मुलाकात होगी। आज के लिए बस इतना ही, इजाज़त दीजिए। नमस्कार, नमः शिवाय।